आप देख रहे हैं वेद संसार और दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे सपने में आस्मान को देखने का क्या मतलब होता है लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारे अगले वीडियो को सबसे पहले देखें दोस्तो हम सपने तो देखते ही हैं और सपने में कई बार प्रकृति के दर्शन करते हैं जैसे कि आस्मान क्या कभी सोचा है कि सपने में आस्मान को देखने का क्या मतलब है तो दोस्तो ये बताते हैं सपने में आस्मान को देखने का क्या मतलब हम अक्सर खुद को आस्मान में उड़ते हुई या फिर किसी और रूप में आस्मान को देखते हैं लेकिन यह समझ नहीं पाते कि आखिर इन्हें देखने का मतलब क्या है बता दे कि सपन शास्त्रों के अनुसार सपने में आस्मान को देखना बहुत शुप माना जाता है वहीं अगर आपको इसकी गहराई में व्याखा करनी है तो जानना बहुत ज़रूरी है कि सपने में आपने आस्मान के साथ क्या क्या चीज़े देखी है तो आगे आपको बताते हैं कि गर्वती इस्त्री के सपने में आस्मान देखने का क्यार्थ है कहते हैं अगर आप सपने में खुले वे साफ आस्मान को देखते हैं तो यह एक शुप संकेत हैं यही नहीं ऐसा देखना व्यपार और करियर में उन्नती का संकेत भी होता है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि अगर गरवदी स्थ्रियप में सपने में आस्मान को देखती हैं तो यह पुत्रवाप्ति का संकेत होता है। यही नहीं सपने में आस्मान में बिजली कड़कते हुए देखते हैं तो विया वफसाय में स्थिर्ता की निशानी समझा जाता है आगे बात करते हैं सपने में आस्मान में उर्ते हुए देखने का क्या मतलब है बतादे कि अगर आप सपने में खुद को आस्मान में उर्ते हुए देखते हैं तो खुश हो जाईए क्योंकि यह प्राप्ति और व्यपार में व्रिद्धी का संकेत माना जाता है और साथ ही हाथों से आकाश छूने को मनुकामना की पूर्ती होने का निशान भी समझा जाता है दोस्तो आस्मान को छूने की चाह हम सभी को होती है लेकिन यह सिर्फ किसी सपने के सहरे नहीं हो सकती हमें मेहनत करते ही रहना चाहिए ताकि हम एक दिन जरूर से आस्मान को छूप आए तो दोस्तो जैसा कि इस वीडियो में हमने आपको सपने में आस्मान को देखने का मतलब बताया तो उमीद करते हैं अगर आप भी आगे से सपने में आस्मान देखते हैं तो आप ज़रूर समझ जाएंगे कि आपके साथ क्या होने बनी और दोस्तों अगर आपको हमारे ही वीडियो पसंद आया है तो अब इसे लाइक और कमेंट करना ना भूलेगा हम जल्दी लोटेंगे के नए और रोमांचक वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद